नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बात थोड़ी पुरानी है पर हमारे लिए जानना बेहद ज़रूरी है। यह बात bihar के दो नेताओं की हो रही है। ये दो नेता एक ही कुल के हैं और एक ही फूल से ताल्लुक रखते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिरकार माजरा क्या है, तो माजरा Patna Airport के VIP Lounge का है, जहां एक ही कुल के दो फूल नेताओं की आपस में भिड़ंत हो गई और भिड़ंत इतनी ज़बरदस्त थी कि किसी ने बीच बचाव नहीं किया। आखिरकार देश के सबसे पुराने दल के नेता को सामने आकर उन दोनों को अलग करना पड़ा। इतना ही नहीं, ये पार्टी जहां से ये दोनों बिलोंग करते हैं खुद को बेहद अलग रखती है, कहती है कि ये पार्टी सबसे अलग है और अकेले ही चलती है। आखिरकार क्या है ये माजरा और हम कहना क्या चाह रहे हैं आपसे, समझिए इस कहानी में। खबर जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि अपने आप को सबसे अलग कहने वाली पार्टी के दो नेताओं में सार्वजनिक जगह पर भिड़ंत हो गई। इससे भी खास ये कि झगड़ा देश की सबसे पुरानी पार्टी के राज्य प्रमुख के सामने हुआ। इससे भी महत्वपूर्ण ये कि जिस पुरानी पार्टी को वो दोनों नेता सुबह से लेकर शाम तक मजाक उड़ाते थकते नहीं थे, उसी पार्टी के हाल ही में राज्य प्रमुख बने शख्स ने बीच बचाव कर मामले को शांत कराया। हम बात कर रहे हैं एक ही कुल के दो नेताओं की। दोनों नेता फूल से ताल्लुक रखते हैं। वैसे तो दोनों दिल्ली से जुड़े हैं, लेकिन राज्य के अंदर एक ही जिले से आते हैं। एक को पार्टी का फायर ब्रांड नेता कहा जाता है तो दूसरे को दल संगठन का बौद्धिक ब्रांड के रूप में मान्यता दी जाती है। एक नेता इलेक्टेड है तो दूसरे सिलेक्टेड है, यानी एक ऊपरी सदन के सदस्य तो दूसरे निचले सदन के सदस्य हैं। एक को देश का बड़ा विभाग चलाने की जिम्मेदारी है तो दूसरे को पार्टी संगठन की बात रखने का जिम्मा है। कुछ दिन पहले एक ही कुल के दोनों नेता हवाई जहाज के इंतजार में VIP Lounge में बैठे थे। दोनों की अपने गृह राज्य से देश की राजधानी जाना था। बड़े विभाग से जुड़े माननीय अपने सांसद महोदय पर उखड़े हुए थे। अचानक पुरानी पार्टी के राज्य प्रमुख की एंट्री होती है। संयोग देखिए, पुरानी पार्टी के राज्य प्रमुख भी इन्हीं दोनों के कुल के थे। जैसे ही पुरानी पार्टी के प्रमुख ने फूल एवं कुल वाले दोनों नेताओं को सामने देखा, वो एकजुटता की तारीफ करने लगे। बस क्या था, पहले से गरम गरम फायर ब्रांड के नेता और भी ज्यादा गरम हो गए। पहले तो हल्का डोज दे रहे थे, इस बार तो सीमा ही लांग गए। फायर ब्रांड नेता ने बौद्धिक ब्रांड वाले नेता पर अपशब्दों की बौछार कर दी।
बताया जा रहा है कि असंसदीय शब्दों का भी जमकर इस्तेमाल किया गया। ये देख पुरानी पार्टी के प्रमुख क्षण भर के लिए अवाक रह गए। इसके बाद प्रमुख जी ने बीच बचाव किया, लेकिन तब तक फायर ब्रांड नेताजी मर्यादा की सारी सीमा लांघ चुके थे। आखिर फायर ब्रांड नेता अपने इलाके से आने वाले बौद्धिक ब्रांड वाले नेता से इतने खफा क्यों हैं? दोनों माननीय हैं, फिर इतनी प्रतिस्पर्धा क्यों है? हमने जब इसका कारण तलाशा तो पता चला कि बौद्धिक ब्रांड वाले नेता फायर ब्रांड वाले नेता के संसदीय क्षेत्र में ज्यादा दिलचस्पी लेने लगे हैं। लिहाजा फायर ब्रांड वाले नेता अपने लिए खतरे के रूप में इसे देख रहे हैं। बताया जाता है कि दोनों में मनमुटाव की शुरुआत उन्नीस दो हज़ार उन्नीस लोस चुनाव के समय से ही शुरू हो गई थी। क्षेत्र के एक बहुप्रतीक्षित पुल को लेकर भी दोनों नेता आमने सामने हो गए। बौद्धिक ब्रांड वाले नेता पुल निर्माण को लेकर किए गए प्रयास को भुनाने में जुट गए तो फायर ब्रांड वाले नेता को ये नागवार गुजरा। बताया जाता है कि ये भी एक बड़ा कारण है, वजह चाहे पुल हो या कोई राजनीतिक कारण, लेकिन दोनों के बीच का विवाद इन दिनों काफी चर्चा में है। वैसे बौद्धिक ब्रांड वाले नेता फायर ब्रांड वाले नेता के इस बात को खुद ही प्रचारित करने में जुटे हुए। ये पूरी खबर Patna Airport के VIP Lounge से है, जहां एक ही कुल के दो नेताओं के बीच जबरदस्त भिड़ंत हो गई और ये आग वहां से निकली जब देश के सबसे पुराने राजनीतिक दल के राज्य प्रमुख VIP Lounge में पहुंचे और उन्होंने इन दोनों नेताओं की एकजुटता की तारीफ कर दी। फिर क्या था, आपसी मन मुटाव भड़ास के रूप में बाहर निकल गया और दोनों नेताओं के बीच जमकर विवाद हुआ। काफी असंसदीय शब्दों का इस्तेमाल किया गया, अपशब्दों की बौछार की गई। अब देखना यह है कि इन दोनों नेताओं का दल की तरफ से क्या एक्शन लिया जाता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।